नमस्कार दोस्तों, ये मेरे हाथ में जो चीज़ देख रहे हैं ये एक छोटा सा नाइट लैंप है। अभी आपको विश्वास नहीं हो रहा होगा, इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिए, आपको विश्वास हो जाएगा। ये दोस्तों एक टू पिन है और इसके ऊपर में एक छोटा सा आर जी बी लगा हुआ है। जब ये टू पिन हमारा घर का बिजली का बोर्ड में लगेगा, ये जो छोटा सा एलईडी है ये हमारा जलेगा और ये नाइट लैंप की तरह काम करेगा। तो दोस्तों इसको कैसे बनाया गया है चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हमें इस प्रकार का टू पिन टॉप चाहिए। ये आपको इलेक्ट्रिकल दुकान पर लगभग पाँच या दस रुपये में मिल जाएगा। और इसके बाद में दोस्तों आपको एक रजिस्टर चाहिए इस प्रकार का। इसका कलर कोड आप लोग देख सकते हैं और इसका वैल्यू मैं आपको बता देता हूँ। ये दोस्तों सौ किलो ओम का है और क्वार्टर वाट में है। इसमें दो लेग होता है लेकिन कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है। ये दोस्तों आपको इलेक्ट्रॉनिक की दुकान पर लगभग पचास पैसा या फिर एक रुपये में मिल जाएगा। और इसके बाद में दोस्तों आपको एक डायोड चाहिए और इसका नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ, आप लोग यहाँ पर शायद देख सकते हैं। इसका नंबर है one N four double zero seven. और ये डायोड में दोस्तों हमारा प्लस माइनस होता है। ये जो डायोड का ब्लैक वाला पट्टी होता है ये वाला भाग, ये डायोड का प्लस होता है और जो डायोड का सिल्वर वाला पट्टी होता है ये वाला भाग डायोड का माइनस होता है। तो ये डायोड आपको इलेक्ट्रॉनिक की दुकान पर एक रुपये में मिल जाएगा। तो टोटल हमारा दस रुपये के आसपास खर्चा आएगा। तो यहाँ पर सर्किट को कैसे बनाना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ये जो टू पिन टॉप है इसको हमें खोलना पड़ेगा। तो देखिए दोस्तों अभी मैंने इसको खोल लिया हूँ और यहाँ पर इसका जो ये दोनों पिन निकलता है इसके साथ में हमारा काम है, इसको हम साइड में रखते हैं। तो अभी हमें क्या करना है, ये जो हमारा रजिस्टर है इसका एक लेग को क्या करेंगे, हमारा एक पिन के साथ में लगा देंगे। तो इस पिन के साथ में इसका एक लेग को हम इस प्रकार से डाल देते हैं और इसका जो स्क्रू है इसको टाइट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों स्क्रू को टाइट करने के बाद भी ये हमारा ढीला आ रहा है, तो आप लोग देख सकते हैं इसमें बहुत ही खाली जगह है। तो इसको हमें इसके साथ में सोल्डरिंग करना पड़ेगा, उसके बाद में यहाँ पर ये टाइटली रहेगा। तो इसको छोड़ देते हैं और इसके बाद में ये वाला जो पिन है इसके साथ में क्या करेंगे, ये जो हमारा डायोड का ये ब्लैक वाला भाग है दोस्तों, ये ब्लैक कलर का लेग को इसके अंदर में डाल देते हैं और इसको भी टाइट कर लेते हैं। तो इसको भी टाइट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, ये भी हमारा ढीला आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसको भी हमें सोल्डरिंग करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों दोनों पिन के साथ में डायोड और रजिस्टर को सोल्डरिंग कर लिया हूँ। और अभी मैंने एक छोटा सा थ्री एम एम का आर जी बी एल ई डी ले रहा हूँ। ये आपको इलेक्ट्रॉनिक्स की दुकान पर लगभग एक या दो रुपये में मिल जाएगा। इसमें जो बड़ा वाला लेग होता है वो प्लस होता है, छोटा वाला लेग माइनस होता है। तो इसका जो बड़ा वाला लेग है प्लस वाला लेग, इसको हमें क्या करना है, डायोड का जो सिल्वर वाला पट्टी का लेग है उसके साथ में सोल्डरिंग करना है और जो माइनस वाला लेग है उसको हमें रजिस्टर के साथ में सोल्डरिंग करना है।
तो देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके से ये एलईडी हमारा सोल्डरिंग हो जाएगा। और इसके बाद में हमें क्या करना है, इसको ये टू पिन में फिट करना है। तो देखिए मैंने कुछ इस तरीके से इसको यहाँ पर फिट कर लेता हूँ। दोस्तों यहाँ पर इसको फिटिंग करने से पहले ये दोनों पिन के बीच में गैप है या फिर नहीं है ये आपको देख लेना है। अगर दोनों पिन के बीच में गैप नहीं है तो आपको गैप बनाना पड़ेगा, नहीं तो ये दोनों पिन अगर आपस में जुड़ जाएंगे तो फिर आपका घर में शॉर्ट सर्किट हो सकता है और ये जो नाइट लैंप हमने बना रहे हैं ये काम भी नहीं करेगा। और ये डायोड और ये रजिस्टर दोनों अलग अलग रहना चाहिए। ये जो हमारा दोनों सोल्डरिंग हुआ है दो पॉइंट, यहाँ पर ये दोनों टच नहीं होना चाहिए। अगर टच होंगे तो हमारा शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो चलिए अब हम इसको फिटिंग कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा गैप बिल्कुल अच्छे से बना हुआ है। तो अभी मैंने इसको फिटिंग कर लेता हूँ। यहाँ पर नीचे की साइड में इसका जो नट है इसको मैंने दे देता हूँ और अभी मैंने टाइट कर लेता हूँ टेस्टर के माध्यम से। तो देखिए दोस्तों ये हमारा कुछ इस तरीके से बन चुका है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर ये एलईडी हमारा थोड़ा सा हिल रहा है क्योंकि इसके चारों तरफ में गैप है। तो ये गैप को फिल करने के लिए आप ग्लू गन के माध्यम से इसमें ग्लू लगा के इसको फिल कर सकते हो और ये एलईडी कभी भी नहीं हिलेगा। तो चलिए दोस्तों अब हम इसको चेक करके देख लेते हैं। तो ये हमारा घर का 220 वोल्ट एसी सप्लाई का बोर्ड है, आप लोग देख सकते हैं इसमें हमारा करंट आ रहा है। तो चलिए दोस्तों अभी मैंने इसमें इसको लगा के दिखा देता हूँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों ये हमारा जल रहा है बहुत ही बढ़िया से। यहाँ पर आपको ब्लिंकिंग करता हुआ नज़र आएगा क्योंकि हमारा जो मोबाइल का कैमरा होता है उसमें ये ब्लिंकिंग करता हुआ दिखाई देता है, लेकिन असल में ये हमारा ब्लिंकिंग नहीं करता है। तो चलिए दोस्तों अभी मैंने क्या करता हूँ, यहाँ पर घर का जो लाइट है उसको सबसे पहले बंद कर लेता हूँ, उसके बाद में पता चलेगा इसका लाइट कितना है। तो मैंने कैमरा को थोड़ा सा इस प्रकार से सेट कर लेता हूँ और अभी मैंने लाइट वगैरह बंद कर देता हूँ। तो दोस्तों अभी मैंने लाइट बंद कर लिया हूँ, फिर भी यहाँ पर हमारा ये दिन है तो यहाँ पर थोड़ा बहुत लाइट आ रहा है घर में, लेकिन जब रात हो जाएगा तो ये बहुत ही बढ़िया से काम करेगा। और इसका रोशनी मतलब बहुत ज़्यादा नहीं है, नाइट लैम्प का जितना रोशनी होना चाहिए उतना ही रोशनी है और ये बहुत ही कम आपका जो पावर है वो कंज्यूम करेगा। दोस्तों सिर्फ दस रुपये के अंदर में ये नाइट लैंप हमारा बनके तैयार हो जाता है और आप जब चाहो इसको घर का बोर्ड में लगा के आप इसका मज़ा उठा सकते हो। तो ये बहुत ही कम पावर कंज्यूम करता है क्योंकि इसमें एक बहुत ही छोटा सा आर जी बी एल है, तो इससे आपका बहुत ज़्यादा बिल भी नहीं उठेगा। तो मैं आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और इस प्रकार का वीडियो देखने के लिए हमारा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।